गुट्थ मॉर्निंग फ्रेंड्स आप सभी लोगों का सिद्धार्था सिवDel Aकैडमिए में स्वागत है। मैं सुधा कर सिंग आप सभी लोगों का वेल्कम करता हूं। सुबह सबेरे की Current Affairs की इस कक्षा में आप सभी लोगों का एक बार पुनाह वैलकम है चलिए बिना देरी किये हुए सुबह सबेरे की Current Affairs की कक्षा को प्रारंब करते हैं बिना देरी किये हुए Friends एक बात मैं कहूंगा कि आप सभी लोग दोस्तों अपने लिए एक निश्चित रूप से प्रति दिन का एक लक्ष बनाया करिए उस लक्ष के लिए आप लगातार काम करिए और जब आप उसके लिए लगातार काम करेंगे तो आपको निश्चित रूप से सफलता मिल जाएगी ठीक है और उसके लिए आपको लगातार काम करना है सारा दिन उसी के लिए आप काम करिए तो चलिए करेंट फेर्स की इस कख्षा को सुरू करते हैं सुरू करने से पहले आप सभी लोग चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये हैं तो जरूर करिए साथ में सभी दोस्तों से यह जरूर कहुंगा मैं कि आप वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करिए आपके जो भी गृप्स हैं या फेस्बुक हैं जहां भी आप सोसल मीडिया से जुड़े हुए हैं जिससे और अधिक से अधिक संख्या में लोग जुड़ सके चैनल के साथ और चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके तो चलिए सुरुआत करते हैं आज का पहला प्रिष्ण है आपका भारतिय सेना के किस कमान ने एकी कृत अगनी शक्ती अभ्यास सत्रोनास का आयोजन किया है दक्षडी पषच्चिमी कमान ने इसका आयोजन किया है या आप सभी लोगों को भ्यान रखना है चलिए नेक्स्ट क्वेस्चन देखते अगला प्रेस ने अरुणाचल प्रदेश राज्य में 600 मेगावाट के कामिंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उध्गाटन किया है तो हाल फिल हाल में 600 मेगावाट के कामिंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उध्गाटन देश के माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी द्वारा किया गया है तो याद रखेगा कामेंग हाइड्रो पाऊर स्टेशन जो है अउनाचल प्रदेश में धिर्मित हो रहा है 600 MW का जल विद्दुत परियोजना है जिसका घाटन माननी मोधी जी द्वारा किया गया है ठीक है आप सभी लोग ध्यान रखेंगे, आपका अगला प्रस्न है, किस खिलाडी ने छटवे एटीपी फाइनल खिताब, सिक्स्थ एटीपी फाइनल खिताब जीता है, तो हाल फिलहाल में छटवाँ एटीपी फाइनल खिताब जीतने वाले खिलाडी हैं, नुवाक जोकोविच, विंबल्टन प्लेयर हैं, नुवाक जोकोविच, तो याद रखेगा, इन्होंने छटवाँ एटीपी फाइनल खिताब जीता है, ठीक है, ये आप सभी लोग ध्यान रखेंगे, अगला प्रस्न है आपका, पोटू लांस इंस्टिट्यूट वासिंगटन दीसी द्वारा ज जारी, नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स 2022 में भारत किस इस्थान पर रहा है, पोटू लांस इंस्टिट्यूट वासिंगटन डीसी द्वारा जारी, नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स 2022, कौन सा इंडेक्स है, नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स 2022 में भारत का इस्थान क्या रहा है तो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे कि इसमें भारत का जो इस्थान रहा है अगर उसकी बात किया जाए तो 61 रैंक रही है 61 इस्थान रहा है कौन सा इस्थान रहा है 61 इस्थान रहा है यह ध्यान रखना है 61 इस्थान पर भारत रहा है ठीक है? आपका अगला प्रस्न है किस राज्य सरकार ने कार इस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले मानव संसाधन को पुरिश्कृत करने के लिए एक पुरिश्कार योजना की सुरुवात की है किस राज्य सरकार ने कार इस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले मानव संसाधन को पुरिश्कत करने के लिए एक पुरिश्कार योजना की सुरुवात की है तो यहाँ योजना की सुरुवात करने वाला राज्य है आपका हरियाणा राज्य किस ने किया है तो हरियाणा राज्य ने यहाँ शुरु किया है ठीक है कि किसी भी राज्य कारिस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले मानोस अंसाधन को पुरिशकार दिया जाएगा ये प्रोग्राम हरियाडा राज्य सरकार के द्वारा सुरू किया गया है जो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे आपका अगला प्रस्ण है भारत ने हाल ही में किस देश से एवन संबंधी वैस्विक भागीदारी का अध्यक्ष पद ग्रहन किया है तो ये है फ्रांस से ही यह पद ग्रहन किया गया है या आप सभी लोग ध्यान रखेंगे तो आपका अगला प्रस्ण है किस संस्था ने Handbook of Statistics on Indian States 2021-22 जारी किया है यानि किस संस्था ने Handbook of Statistics on Indian States 2022-22 जारी किया है यह जो छुड़ीया जारी किया है और भी आ रिचिशर और इंडिया या भारती रिचर बैंक के दोा जारी किया गया है यह आप सभी लोग रखेंगे तेमिघेस तीघु नहीं किया करिए सारे questions आपके important हैं थोड़ा सा मैं option नहीं देता इसमें direct answer देता हूं कि जिससे आपका समय की पच्छत हो जाए और आपके दिमाग में बार बार देख करके इस वीडियो को आप दिमाग में इस answer को बिठा सके आने वाला कोई भी एक्जाम हो जहां पर current affairs related प्र वीडियो महत्पूर्ण है very important है जिसे आप निश्च दूरूप से देखिएगा ठीक है the handbook of statistics on Indian states 2021-22 किसके दौरा जारी किया गया तो RBI के दौरा जारी किया गया है next question आपका किसके दौरा घर go home and reunite portal launch किया गया है किसके दौरा घर go home and reunite portal launch किया गया है NCPCR के दौरा जारी किया गया है घर go home and reunite portal ठीक है next question है आपका हाल ही में किसे गांधी मंडेला पुरुस्कार से सम्मानित किया गया है तो गांधी मंडेला पुरुस्कार से सम्मानित होने वाले व्यक्ति हैं दलाई लामा इसे सम्मान दिया गया है तो दलाई लामा जी को यह सम्मान दिया गया है दलाई लामा क्या होन होते हैं तिबबत में धर्म गुरू होते हैं बौधों के और हमारे यहां दलाई लामा के लिए आपके हिमाचल प्रदेश में एक इस्थान निर्धारित किया गया है धर्मशाला का जहां पर यह निवास करते हैं यह वहीं पर इन्होंने हैड आफिस बनाया हुआ क्योंकि जब 1959 के आसपास तिबबत के छेदर पर कपज़ा किया गया चीन के द्वारा तब से वहां के जो धर्म गुरू थे भारत सिफ्ट हो गए और भारत ने इसकी जिम्हेदारी ले इनकी सुरक्षा की और धर्मशाला में हैं इनका मुख्याले या कह सकते हैं हैड आफिस बना हुआ है जहां पर यह रहते हैं मठ बना हुआ है कहा जा सकता ह धार्मिक मठ बना हुआ है बहुत धन्म का धर्मशाला में ठीक है किमाचल प्रदेश तो गांधी मंडेला पुरुसकार से सम्मानित किसे किया गया दलाई लामा को किया गया आपका अगला प्रस्न है कतर में फीवा वर्ड कप 2022 के उध्गाटन समारोह में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है तो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे किसने किया था भारत को प्राश्वत्ती जगदीब धनकर ने किया था Next question है आपका List a cricket में लगातार पांच सतक जड़ने वाले पहले खिलाडी कौन बन गए है तो लिश्ट एक cricket में लगातार पांच सतक जड़ने वाले पहले खिलाडी बन गए है आपके n जगदीशन कौन बने है जगदीशन बहुत महत्पूर्ण है खेल से संबंदित प्रिष्ण है आपके किसी भी परिक्षा में आने की पूरी संभा होना है एन जगदीशन जो है एक क्रिकेट वर्ग में लगतार पांच सतक जड़ने वाले पहले खिलाड़ी बन गया है ठीक है आपका अगला प्रिष्ण है किस देश ने खासूंग 7 या मोश्टर मिसाइल लौंच किया है तो यहा है लांच किया गया है उत्तर कोरिया के द्वरा किस के दोरह उत्तर कोरीया के दोरह लॉंच किया गया है। याद रखेगा ह्वासॉंको सेवेंटीन आपके सामने देख लीजिक नॉर्थ कोरिया है यह पूर्या प्रायदीप कहलाता है। कोरिया प्राइदीप पे ही उत्तरी कोरिया दक्षिड कोरिया बसे हुए है नौर्थ कोरिया या उत्तरी कोरिया की राजधानी है प्याउंग यांग और दक्षिड कोरिया की राजधानी है सी ओल एक तरफ आपका देखेंगे तो यलो सी है पीला सागर है दूसरी दरफ जाप जापान सागर है सी आफ जापान है और यह देखें यहां पर अगर देखेगा तो कोरिया इस्ट्रेट है कोरिया जल संधी है जो जापान से कोरिया प्राइदीब को अलग करती है यह आप सभी लोग ध्यान रखेंगे ठीक है उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है आपकी प्योंग योंग है अगर बात किया जाए तो इसके अलावा अगर बात करें तो साउथ कोरिया की राजधानी सी ओल है ध्यान रखेंगे ठीक है जापान से कोरिया जल संधी के द्वारा यह अलग होता है पूरा का पूरा कोरिया प् भारती महिला कौन बनी है तो एशन टेबल टेनिस टूर्नामेंट में ब्राँज मेडल जीतने वाली पहली भारती महिला मनिका बत्रा बनी है कौन मनिका बत्रा तो याद रखेगा मनिका बत्रा ने ब्राँज मेडल जीता है का से पदक जीता है एशन टेबल टेनिस टूर्नाम इंडिया दोहजारबाइस सिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया ते उद्घाटन किया गया है हैदराबाद में कहां हैदराबाद में किया गया है तलंगाना की राजधानी हैदराबाद वहीं पर यह किया गया है याद रखेगा आपको कमेंट वॉक्स में बताना है कि पहल या आप comment box में मुझे बताएंगे ठीक है चलिए आपका अगला प्रस्न है किस राजे के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री सिक्षा पुरुषकार योजना की सुरुवात की है मुख्यमंत्री सिक्षा पुरुषकार योजना की सुरुवात की गई है तो उड़ीशा के मुख् पूर्वोत्री सिक्षा पुरुषकार योजना की सुरुवात की है तो उडिशा के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक जिन्होंने इसकी सुरुवात की है ठीक है यह आप सभी लोग ध्यान रखेंगे आपका अगला प्रस्न है आली में सिलांग में संपन्ध हुए पूर्वोत्र ओलंपिक खेलो में कौन सा राज्य सीर्ष पर रहा है तो हाल फिलहाल में सिलांग में संपन्ध हुए पूर्वोत्र ओलंपिक खेलो में मणिपूर राज्य सीर्ष इस्थान पर रहा है कौन सा राज्य सीर्श स्थान पर रहा है तो आपका मनिपूर राज्य सीर्श स्थान पर रहा है इसमें अगर बात किया जाए तो इसे कुल मेडल 237 मिले है जिसमें 85 गोल्ड मेडल है 76 silver medal है और 77 bronze medal है ठीक है तो 237 medal जीत करके मणिपूर सिलोंग में संपन्ध हुए पूर्वतर ओलंपिक खेलों में प्रथम इस्थान पर रहा है ठीक है महत्पूर जानकारी है महत्पूर डेटा है जिसे आप ध्यान रखेंगे मणिपूर राज्य सिर्श स्थान पर रहा आपका अगला प्रस्न है हाल ही में सबसे कम उम्र में विश्व नंबर वन एस्सोशेशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल एटीपी खिलाडी कौन बने हैं तो हाल फिल हाल में सबसे कम उम्र में विश्व के नंबर एक एस्सोशेशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल एटीपी खिलाडी कौन बने हैं तो हैं कारलोस अलकराज कौन बने हैं कारलोस अलकराज तो कारलोस अलकराज एस्सोशेशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल एटीपी में वि पोलो टोनिय पोलो एयरपोर्ट का उद्गाटन कहां किया है तो डोनिय पोलो एयरपोर्ट का उद्गाटन मान नहीं है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा आपके इटा नगर में किया गया और इटा नगर है कहां अरुनाचल प्रदेश में हैं कहां हैं प्रदेश और चीन के मध्ध की जो सीमा रेखा है उस सीमा रेखा को हम मैक मोहन सीमा रेखा के नाम से जानते हैं सामान नुरूप में हम पढ़ते हैं कि चीन और भारत के मध्ध की सीमा रेखा मैक मोहन रेखा कहलाती है तो यह मैक मोहन रेखा केवल अरुनाचल प्रदेश और चीन के मध्ध इस्थित सीमा रेखा को कहा जाता है जबकि आपको पता है कि तिबबत के छेतर के बाद अगर हम लड़ाक के रीजन में जाते हैं तो लद्दाक के छेत्र और चीन के मद्ध जो अकसाई चीन का छेत्र है वो अविवादिच छेत्र है यहीं पर LAC है Line of Actual Control मौझूद है LAC Line of Actual Control ठीक है तो याद रखेगा Mac Mohandekha का सम्मन्द चीन और अरुनाचल प्रदेश से है आपका next question है खाल ही में 34 में सब जूनियर अंडर 13 National Badminton Championship 2022 कहां आयोजित की जाएगी खाल ही में 34 में सब जूनियर अंडर 13 National Badminton Championship 2022 कहां आयोजित की जाएगी तो इसका आयोजित क्या जा रहा है उत्तर प्रदेश की राज़धानी लखनोव में तो आप सभी लोगों को ध्यान रखना है 34 में सब जूनियर अंडर 13 National Badminton Championship 2022 का आयोजित उत्तर प्रदेश के लखनों में हो रहा है यूपी का आप कोई भी एक्जाम दे रहे हैं तो उसके लिए यह बहुत ही महत्पून प्रस्न है क्योंकि उत्तर प्रदेश में ही 34 में सब जूनियर अंडर 13 National Badminton Championship 2022 का योजित किया जा रहा है आपका अगला Question है हाल ही में किस राज्जे के मुख्यमंतरी ने अमर सरकार Portal लॉंच किया है अमर सरकार Portal त्याज रखना है आप सभी लोगों को कि त्रिपूरा राज्जे ने हाल फिल हाल में अमर सरकार Portal लॉंच किया गया है तो कौन अमर होने वाला है बस इससे याद रखेगा त्रिपुरा अमर सरकार त्रिपुरा से संबंधित हैं इसका उद्देश से क्या है केंदर सरकार की योजनाओं को सीधे सीधे लोगों तक पहुँचाने का कारे किया जाएगा यादनी बीच में कोई व्यवधान ना हो ऐसा कोई सिस्टम डेवलप किया जाएगा इस पोर्टल के माध्यम से केंदर सरकार की योजनाओं सीधे लोगों तक पहुँचे तो अमर सरकार पोर्टल जो है आपके किसके द्वारा लॉंच किया गया है आपके राज्य के मुख्ध बंगलादेश से घिरा हुआ है ठीक है आपके इस साइड भी बंगलादेश का रीजन है इधर भी आपका दक्षिड में भी बंगलादेश का रीजन है पूरब में भी है पस्चिम में भी है उत्तर की तरफ थोड़ा से उत्तर पूरब जाएंगे तो आसम और मिजोरम का री उने रेखा जो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे जीरो लाइन का संबन्द भी त्रिपूरा और बांगला देश से हैं और यह एक ऐसा राज्य है जो एक ही देश से तीन ओर से घिरता है यह बांगला देश से घिरता है और इसकी राजधानी है अगर तला आपका अगला प्रस्ण है हाल ही में ग्रह मंत्री अमित साह ने आतंक वादी वित्त पोषण में वैस्विक रुजान पर पहले सत्र की अध्यक्षता कहां की है तो हाल फिलाल में ग्रह मंत्री अमित साह ने आतंक वादी वित्त पोषण में वैस्विक रुजान पर पहले सत्र की जो अध्यक्ष्टा की है वह नई दिल्ली में की है कहा की है नई दिल्ली में यह अध्यक्ष्टा की गई है तो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे आपका अगला प्रस्थन है हाल ही में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने नो मनी फॉर टेरर ग्लोबल मीट का उद्गाटन के कहां किया है जियाद रखना है हाल फिल हाल में नो मनी फॉर टेरर ग्लोबल मीट का उद्गाटन माननी प्रधानमंत्री जी द्वारा नई दिल्ली में किया गया है इसका उद्धे से टेरर फंडिंग को रोकना यानि पूरी तरीके से जो आतंकवादी आतंकवाद से रिलेटेड गतविधियां हैं उनके लिए जो पैसा दिया जाता है फंडिंग की जाती है उस पर पाबंद परदमटील लगाने का कारी इसके द्वारा किया जाएगया , पूरी तरीकेसि से रोकने का परियास होगा आपका अगला प्रस्थन हाल ही में , विश्व सवचाले दिवस कब मनाया ग्या ग्या ? आप सब्सहोब ध्यान रखेगा 19 नवंबर को 144 दिवस मनाया जाता है आपको कमेंट बॉक्स में और बताना है कि 19 नवंबर को और कौन सा दिवस मनाया जाता है आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे आपका अगला प्रस्ते है हाल ही में किस राज्य के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ फ्रेमवर्क पेस किया है तो याद रखेगा तमिल नाडू सरकार ने पेस किया है हाथियों की मौत की निगरानी के लिए हाल फिल हाल में तमिल नाडू राज्य सरकार ने वन विभाग द्वारा भारत का पहला एलिफेंट डेथ फ्रेमवर्क पेस किया है इसमें निगरानी भी रखी जाएगी क्योंकि मौत किस कारण से हो रही है कितने हाथियों की मौत हो गए देख बहतर कारहे खास करके हाथियों की सुरक्षा को लेकर के elephant की सुरक्षा को लेकर के बहुत ही अच्छा कारहे है तमिल नाडु सरकार द्वारा तो पहला Elephant Death Framework तमिल नाडु राज्य ने पेस किया है आपका अगला प्रस्ने है हाल ही में ED निदेशक संजीव कुमार मिस्रा का कारेकाल कितने वर्स के लिए बढ़ाया गया है तो ED के निदेशक संजीव कुमार मिस्रा जी का कारेकाल एक वर्स के लिए और बढ़ा दिया गया है कितने वर्स के लिए बढ़ा दिया गया है एक वर्स के लिए बढ़ा दिया गया है आपका अगला प्रस्ते हाल ही में किस राज्य सरकार ने काटी वैलूगू योजना को फिर से लॉंच किया है काटी वैलूगू योजना तो तेलंगाना सरकार के दोरा काटी वैलूगू योजना को लॉंच किया गया है फिर से इसे पुनाह लागू किया गया है और इस योजना का जो देश से है वो आखों की जाच की जाती है मुफ्त रूप से और आखों की सरजरी की जाती है और मुफ्त में चस्मा दिया जाता है यानि आपके आईस से आखों से related किसी प्रकार की कोई बीमारी है तो उसका इला कि योजना द्वारा त्यलंगाना सरकार के द्वारा आपका त्यलंगाना। कि लाउंच काटी व्यल्गू सकीम इंजनवरी कैने से फिर से लांच किया जाएगा कार्टीय क्विल इस्किम इ से free देने का काम किया जाएगा तो यह कौन सी योजना है काटी व्यालूगू इसकीम या योजना जो आपके तेलंगाना सरकार के द्वारा सुरू की गई है फिर से आख से संबंधित है जिसमें जर्जरी भी है चेक बब भी है सारे काम किये जाएंगे जिन हे आफका अगला प्रश्चन है हाल ही में किसे भारतिय ओलंपिक एसोसीएशं की एसलीट कमिशन का प्रांद व्याद में इंटर्नेश्शन ओलंपिक Association IOA की Athlete Commission का अध्यक्ष MC Mary कौन को चुना गया है यह boxer boxer है boxing बहुत बड़ी player है बारे देश की भारत की त्याद रखेगा MC Mary काम जी को IOA की Athlete Commission का अध्यक्ष चुना गया है हाल फिल हाल में Athlete Commission का अध्यक्ष चुना गया MC Mary काम को Next Question हैं आपका, हाल ही में नलनाडा until we meet again नलनाडा until we meet again नामक पुस्तक किस ने लिखी है जिसका विमोचन प्रख्चात लिखक रसकिन बॉण्ड द्वारा किया गया है तो रहाल फिल हल रसकिन बॉण्ड ने इसका विमोचन किया है नलनाडा अंटिल वी मीट अगेन जो गौतम बोहरा द्वारा लिखा गया है गौतम बोहरा द्वारा किया गया है अगर इसकी बात किया जाए तो यह है पुस्तक गौतम बोहरा द्वारा गौतम बोहरा द्वारा लांच किया गया है नलनाडा अंटिल वी मीट अगेन गौतम बोरा द्वारा और ये हैं आपके गौतम बोरा इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं गौतम बोरा इस पोस्ट ग्रेजुएट इस्टिंशन फ्रम अक्सफोर्ड एंड इस एन ऑथर एंड कार्पूरेट प्रोफेशनल इस फस्सक्ति प्रेंट मॉनेटिण इन रवेशन पुबिश्डेश बोलिष्ट बूल्स बध़ हिस्चिंट एंड भाटम इस पासिए इंड इन एल्द एंड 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 वड़़ एंड इस टार्वाशिटर इं धिजित आर्विटन सुट्टिंट इस डिट इस इन अपने start-up and his earlier assignment was with Vodafone as vice president customer operations he is also a part of advisory board of some organizations पुरी तरीक से गौतम बोरा अथर हैं लेखा-खाय एक्सवोर्ट से पढ़े हुए हैं हाल-फिलाल में Vodafone से भी जुड़े हुए हैं तो एक businessman भी है और writer भी है यह है आपके गौतम बोरा ठीक है तो याद रखेगे इनके दौरा लिखी पुस्तक नलनाडा अंटिल वी मीट अगें महत्पूर्ण पुस्तक है पूछी जा सकती क्योंकि रस्किन बॉन्ड ने इसका विमोचन किया हुआ है आपका अगला प्रसने हाल ही में किस खिलाडी ने छट्वाँ ATP फाइनल किताब जीता है तो छट्वाँ ATP फाइनल किताब जीतने वाले हैं नोवाग जोकोविच यह है आपके नोवाग जोकोविक और जो बात किया जाए तो यह सर्विया के खिलाडी है याद रखेगा सर्विया के एक प्लेयर है सर्विया के जाने माने प्लेयर है तो आप जोकोविक जिन्होंने छटवा एटीपी फाइनल खिताब जीता है आज का अंतिम प्रस्थन है बचो दोस्तों 30 questions डेली में डिस्कस कर रहा हूं 30 इस नंबर का प्रस्थन है किसे हाल ही में गांधी मंडेला प्रुषकार से सम्मानित किया गया है तो हाल सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा आप भी जुड़िए अपने फ्रेंट को दिया उम्मीद कर रहा हूं आपके आने वाले की एक्जाम के लिए महत्पूर होंगे तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा आप भी जुड़िए अपनी फ्रेंड्स सरकल में भी सभी को जुड़िए चैनल से जिससे चैनल थोड़ा सा मूब आउन कर सके आगे की तरह बढ़ सके ठीक करेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताया करिए कि चीजें कैसी लग रही है आपके लिए यूसफुल है नहीं लेकिन चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिएगा हैव गुड़ डे गुड़ लग बाबाए दोस्तों